ये कहानी है एक कुत्ते और एक इंसान की। एक कुत्ता जो कि अपने मालिक से बहुत प्यार करता था, काफ़ी मस्ती करता था उसके साथ, काफ़ी अच्छा रिश्ता था दोनों के बीच, काफ़ी अच्छी दोस्ती थी, दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छा मानते थे। एक दिन किसी कार्यवश उस आदमी को बाहर जाना पड़ा और वह हवाई जहाज़ में बैठ के उस कुत्ते को घर पर ही तो लेकिन कुत्ता उसके पीछे, कुत्ते ने उसको हवाई जहाज़ में बैठते हुए देख लिया। कुत्ते को बड़ा आश्चर्य हुआ, उसको बहुत दुख हो रहा था, उसका साथी उससे दूर जा रहा था। हवाई जहाज़ उड़ने लग गया, उड़ते जा रहा था, उड़ते जा रहा था और उसका वफादार कुत्ता उस उड़ते हुए हवाई जहाज़ को एकटक निहार रहा था। उसे इंतज़ार था कि वो जहाज़ रुकेगा और उसका मालिक उतर के आएगा और उसको भी ले जाएगा। लेकिन जहाज़ ऊँचा ऊँचा और ऊँचा उड़ते चले गया। कुत्ता एकटक देखते रहा, देखते रहा, देखते रहा। अब जब भी कोई हवाई जहाज़ वहाँ पर रुकता, जब भी कोई हवाई जहाज़ से उतरता तो कुत्ता एयरपोर्ट पर बैठकर उसका इंतज़ार करता, एकटक देखता कि उसका मालिक इस जहाज़ से उतरेगा और उसको प्यार करेगा। ऐसे करते करते काफ़ी समय बीत गया। जब जब भी कोई हवाई जहाज़ रुकता, आदमी वहाँ से उतरते, वो वहीं पर उनको देखता कि उसका मालिक उससे उतरेगा। ऐसे करते करते काफ़ी समय बीत गया। महीना, दो महीना, छः महीना, साल भर, और हर रोज़ का रूटीन बन गया था कुत्ते का। जब भी हवाई जहाज़ कोई रुकता था, उससे आदमी उतरते थे, वो उनको देखता था। उसको आज भी विश्वास था कि उसका मालिक वापस आएगा और उसको अपने साथ ले जाएगा। काफ़ी इंतज़ार किया कुत्ते ने, काफ़ी इंतज़ार किया अपने मालिक का, और इंतज़ार की हद हो गई। उसका स्वास्थ्य बिगड़ने लग गया और वो बीमार हो गया।
जब कुत्ता बीमार हो गया तो फिर भी उसके बाद भी जब भी कोई हवाई जहाज़ स्टेशन पर आता तो वो स्वस्थ होकर फिर से उसकी ओर निहारता कि आज तो उसका मालिक आएगा और उसको अपने साथ ले जाएगा। लेकिन धीरे धीरे उसकी उम्मीदों पर पानी फिर यहाँ पर उस कुत्ते की ज़िंदगी में एक बच्चे ने प्रवेश किया, एक लड़का छोटा सा जो कि देख, जिसने देखा कि कुत्ता बीमार है और उसको, वो कुत्ते की बहुत देखभाल करता था। कुत्ते धीरे धीरे कुत्ते के साथ उसकी दोस्ती हो गई एक छोटे से बच्चे की। अब कुत्ता उसके साथ खुश था, दोनों काफ़ी मस्ती करते। कहीं ना कहीं कुत्ते के मन में आज भी अपने मालिक का इंतज़ार था, लेकिन एक नए छोटे मालिक को पाकर वो काफ़ी खुश भी था। दो साल बाद उसका मालिक हवाई जहाज़ में बैठकर वापस उसी स्टेशन एयरपोर्ट पर उतरा और इत्तेफाक से वो कुत्ता भी उस दिन वहाँ पर था। जब एयरपोर्ट पर वो उतरा, उसने अपने मालिक को देखा और वो उसकी ओर भागा। उसके मालिक ने उसे गले लगा लिया। दोनों ही आँसू बहाने लगे। काफ़ी लंबे समय बाद मिले थे। अब यहाँ पर कुत्ते के मन में दुविधा थी, जो बच्चा उसका दोस्त बना था बाद में, अब वो उसकी ओर देखने लग गया कि वो बच्चा उदास था, रो रहा था और जो उसका मालिक था उसने देख लिया था कि कुत्ता इतने सालों बाद आ रहा हूँ, मेरे को पहचान रहा है, अपनी वफादारी दिखा रहा है, लेकिन इसको उस लड़की जिसने इसकी देखभाल की उससे प्रेम है। तो उसके मालिक ने उस कुत्ते को जो है, अपने कुत्ते को उस बच्चे को सौंप दिया और अब बच्चा काफ़ी खुश था और कुत्ता भी काफ़ी खुश था। आशा है आपको पसंद आई होगी कहानी। तो बने रहिए GuruKSB यूट्यूब चैनल के साथ। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।